Hello friends, welcome to DC training Pratapgarh Uttar Pradesh. दोस्तों, डायट यानी district institute of education and technology, जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में दोस्तों जो लेक्चरर्स वर्क करते हैं उनका काम डीएलएड यानी डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन का कोर्स कर रहे जो भी बच्चे हैं उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करना। इसके अलावा भी दोस्तों डायट लेक्चरर का वर्क है, वो वर्क ये है कि शिक्षा में गुणवत्ता संवर्धन हेतु जो भी राज्य स्तर से या केंद्र स्तर पे जो भी योजनाएँ शिक्षा में गुणवत्ता संवर्धन के निमित्त चलाई जा रही उन योजनाओं को क्रियान्वित करना, उनका पर्यवेक्षण करना और साथ ही साथ ज़मीनी स्तर पे जो कक्षा एक से आठ तक के परिषदीय प्राथमिक एवं उच्च प्राथमिक विद्यालय हैं वहाँ के शिक्षकों को अनुसमर्थन देना, उन्हें सपोर्ट करना। दोस्तों जो भी योजनाएँ चल रही हैं वो शिक्षा व्यवस्था को दुरुस्त करने के निमित्त हैं। जितने भी शिक्षक भाई बहन लगे हुए हैं उनको बिल्कुल सपोर्ट करना, ताकि जो भी योजनाएँ हैं वो ज़मीनी स्तर पे उतर सकें, कॉन्क्रीट रूप ले सकें। तो दोस्तों आज एक आदेश जारी हुआ है और इस आदेश को जारी किया है एस सी ई आर टी, राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद लखनऊ। और आदेश में डायट लेक्चरर्स को प्रोजेक्ट कार्य दिए गए हैं। आते हैं पूरे कंप्लीट डिटेल्स के साथ आपको इस प्रोजेक्ट कार्य से अवगत कराते हैं। दोस्तों ये लेटर जारी हुआ है, इसके प्रेषक हैं निदेशक राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ, सेवा में उप शिक्षा निदेशक ऑब्लिक प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, केवल लखनऊ, कानपुर नगर, बहराइच, अयोध्या एवं चंदौली को छोड़कर। पत्रांक रा, राज्य शैक्षिक two three double zero six dash one nine two oblique two zero two zero dash two one दिनांक सत्रह सितंबर दो हज़ार बीस। विषय जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान के प्रवक्ताओं हेतु प्रोजेक्ट कार्य के संबंध में। महोदय, आप अवगत हैं कि डीएलएड प्रशिक्षण जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान में संचालित करना एक प्रमुख कार्य है। एक प्रमुख कार्य है। इस प्रशिक्षण में डायट के प्रवक्ताओं द्वारा कक्षा शिक्षण कार्य किया जाता है। इसके साथ ही शिक्षा गुणवत्ता सुधार संबंधी योजनाओं के कार्यान्वयन, पर्यवेक्षण तथा प्रारंभिक स्तर यानी कक्षा एक से आठ के शिक्षकों को शैक्षिक अनुसमर्थन प्रदान करना भी डायट लेक्चरर के उत्तरदायित्व में आता है।
इस परिप्रेक्ष्य में डायट प्रवक्ताओं को संस्थान में आवंटित कार्यों के साथ साथ एक प्रोजेक्ट कार्य भी आवंटित किया जा रहा है। प्रोजेक्ट के अंतर्गत जो मुख्य बातें हैं दोस्तों, वो आपके बीच में चर्चा करने जा रहे हैं। पहली बात यहाँ ये है कि डायट के समस्त प्रवक्ता प्रेरणा कार्यक्रम के प्रभावी कार्यान्वयन हेतु पर्यवेक्षक के रूप में कार्य करेंगे। जो भी मिशन प्रेरणा का दोस्तों कार्य चल रहा है, जिसका लक्ष्य ही है कि हमें मार्च 2022 तक बुनियादी शिक्षा के क्षेत्र में उत्तर प्रदेश को एक प्रेरक प्रदेश के रूप में परिणत करना है। तो ये जो मिशन प्रेरणा का कार्यक्रम चल रहा है, इस कार्यक्रम का जो प्रभावी कार्यान्वयन हो रहा है उसमें बतौर ऑब्जर्वर डायट के लेक्चरर्स दोस्तों काम करेंगे। और दूसरा बिंदु ये कहता है कि तीन प्रेरणा दस्तावेजों, तीन हस्त पुस्तिकाएं हैं, तीन मॉड्यूल हैं, आधारशिला, ध्यानाकर्षण और शिक्षण संग्रह का विस्तार से एवं ध्यानपूर्वक अध्ययन करेंगे, जिससे अपने प्रोजेक्ट को पूरा करने में इन्हें मदद मिलेगी। तो दोस्तों ये तीन जो मॉड्यूल हैं, तीन हस्त पुस्तिकाएं हैं, जिन्हें हमारे स्कूल शिक्षा महानिदेशक श्री विजय किरण आनंद जी गीता, बाइबिल और कुरान के नाम से पुकारते हैं। वाकई इसका complete detailed study in lecturers को करना है। जो भी हमारे सम्मानित प्रवक्तागण हैं, इन पुस्तकों का सम्यक अध्ययन करेंगे ताकि इन्हें इस प्रोजेक्ट कार्य में मदद मिल सके। प्रत्येक डायट प्रवक्ता द्वारा अपनी इस भूमिका पर अगले दो वर्ष 2020-21 सत्र और 2021-22 में प्रति सप्ताह औसतन दो से तीन दिन दिए जाएंगे। दोस्तों हर वीक में दो से तीन दिन बेसिक एजुकेशन में जो भी स्कीम्स और जो भी योजनाएं चल रही, खास तौर पे मिशन प्रेरणा, इसके लिए देना है। फिर चौथा बिंदु कहता है प्रत्येक डायट प्रवक्ता अपने जिले के 10 प्राथमिक विद्यालयों का सिलेक्शन करेंगे एवं चयनित विद्यालयों के शिक्षकों के साथ कार्य करेंगे। हर एक डायट लेक्चरर अपना जिले के 10 स्कूल उसके नाम चले जाएंगे और 10 स्कूल के जो भी हेडमास्टर हैं उनके साथ उनको काम करना है। पांचवा बिंदु है प्रवक्ताओं द्वारा प्रेरणा फ्रेमवर्क को आधार मानते हुए भाषा और गणित विषयों के लिए साप्ताहिक टीचिंग लर्निंग प्लान पाठ्यक्रम के अनुसार तैयार कराना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे प्रेरणा फ्रेमवर्क में जो महत्वपूर्ण बात है, भाषा और गणित का प्रेरणा लक्ष्य है। तो इसके लिए जो वीकली टीचिंग लर्निंग प्लान है उसको अकॉर्डिंग टू द सिलेबस उसे तैयार कराना होगा।
आगे चलते हैं। प्रत्येक प्रवक्ता चयनित विद्यालयों के शिक्षकों के साथ एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाएंगे जिसमें उन विद्यालयों के संबंधित एआरपी को सम्मिलित किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 10 जो विद्यालय चुनेंगे एक व्हाट्सएप समूह बनाएंगे और उस ब्लॉक के जो भी एआरपी रहेंगे उस व्हाट्सएप ग्रुप में शामिल होंगे। प्रवक्ताओं को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में सभी शिक्षकों के साथ महीने में कम से कम दो बार चर्चा करनी होगी और उनको शैक्षिक अनुसमर्थन देना होगा। दोस्तों, महीने में उस व्हाट्सएप ग्रुप में जो भी ज़रूरी चर्चा है उसे करनी होगी और टीचर को सपोर्ट करना होगा। आगे चलते हैं। सातवां बिंदु ये कहता है कि सभी प्रवक्ता कक्षा अवलोकन के लिए प्रत्येक दो माह में एक बार दस चयनित विद्यालयों प्रत्येक विद्यालय का भ्रमण करेंगे तथा उन विद्यालयों में शैक्षिक समस्याओं की जानकारी लेंगे। साथ ही संबंधित शिक्षकों से चर्चा कर शैक्षिक समस्याओं का समाधान भी करेंगे। तो दोस्तों, उन्हें स्कूल भी जाने हैं। कब जाने हैं? प्रत्येक दो माह में एक बार, दो माह में एक बार उन्हें जाना है, दसों स्कूल का भ्रमण करना है, जो भी एजुकेशनल प्रॉब्लम है उसे सुनना है और उसके साथ-साथ उसका सलूशन भी उन्हें करना है। आगे चलते हैं। आठवां बिंदु है, ज्ञानशाला के स्टाफ द्वारा इस कार्यक्रम को लागू कर, करने में बहराइच और चंदौली डाइट के सभी प्रवक्ताओं से फीडबैक प्राप्त किया जाएगा और उसे एस सी ई आर टी उत्तर प्रदेश लखनऊ के साथ साझा किया जाएगा। ज्ञानशाला द्वारा सीखने सिखाने की श्रेष्ठतम प्रणालियों को साझा किया जाएगा। तो दोस्तों, ज्ञानशाला जो इस कार्यक्रम में लगी हुई है उसके स्टाफ द्वारा इस कार्यक्रम को लागू करने में बात यहाँ हो रही बहराइच और चंदौली के डाइट के सारे लेक्चरर से फीडबैक लिया जाएगा और उसे एस सी ई आर टी उत्तर प्रदेश लखनऊ के साथ शेयर किया जाएगा। ज्ञानशाला द्वारा सीखने सिखाने की जो श्रेष्ठतम प्रणालियाँ हैं उसको भी साझा किया जाएगा। नौवां बिंदु, संबंधित विद्यालयों के शिक्षक एवं एआरपी डाइट प्रवक्ताओं के साथ प्रत्येक अध्याय के लिए पाठ योजना, ऑनलाइन पाठ योजना बनाने में भाग लेंगे। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं शिक्षक और एआरपी जो डाइट लेक्चरर्स हैं वो उन्हें बताएंगे कि लेसन प्लान आप कैसे बनाएं, ऑनलाइन वो उनकी हेल्प करेंगे। साथ ही विद्यालय में भ्रमण के दौरान शैक्षिक समस्याओं एवं बच्चों की संप्राप्ति पर शिक्षकों एवं डाइट प्रवक्ता द्वारा परस्पर सार्थक एवं सकारात्मक तालमेल रखा जाएगा। विद्यालय भ्रमण का उद्देश्य निरीक्षण न होकर शैक्षिक अनुसमर्थन प्राप्त करना। दोस्तों, बहुत बड़ी बात हो रही है यहाँ पे। स्कूल अगर वो विजिट करते हैं तो इंस्पेक्शन नहीं है, गौर करिएगा कि इंस्पेक्शन औचक होता है और उसमें भय, पैनिक व्याप्त होता है, एक प्रकार का भय व्याप्त होता है शिक्षकों में। ये बात बिल्कुल नहीं होगी, ये निरीक्षण नहीं होगा, ये एक प्रकार का सुपरविजन रहेगा, एक प्रकार का सपोर्ट रहेगा। दसवां बिंदु है, शैक्षणिक सत्र के अंत में प्रत्येक डायट प्रवक्ता द्वारा चयनित दस विद्यालयों में विद्यार्थियों की शैक्षिक संप्राप्ति या परीक्षा फल की तुलना अन्य दस समकक्ष विद्यालयों के विद्यार्थियों के परिणाम से की जाएगी तथा तुलनात्मक आख्या एस सी ई आर टी उत्तर प्रदेश को उपलब्ध कराई जाएगी। इसका उद्देश्य डायट प्रवक्ता को अपनी कार्ययोजना की समीक्षा करने एवं परिणामों के आधार पर आगे की कार्ययोजना बनाने की क्षमता का विकास करना है। सेशन के अंत में वो बच्चों का जो अचीवमेंट है उसे देखेंगे और उसे कंपैरेटिवली अदर जो टेन स्कूल्स हैं उसे उसका कंपेयर करेंगे। इससे उनको पता चलेगा कि उनकी जो योजनाएँ हैं वो वाकई बच्चों तक सही रूप में पहुँची हैं या नहीं। कार्य योजना 25 सितंबर 2020 से पूर्व प्रत्येक, यहाँ पे बात हो रही दोस्तों ये कार्य योजना की, और ये कार्य योजना ये है कि 25 सितंबर 2020 से पूर्व प्रत्येक डायट प्रवक्ता अपने जिले के 10 ऐसे प्राथमिक विद्यालयों को चुनेंगे जहां आने जाने में उन्हें ज़्यादा कठिनाई न हो, क्योंकि हर सप्ताह में एक दिन प्रवक्ता को अपने 10 चयनित विद्यालयों में से एक विद्यालय में जाना होगा। डायट के सभी प्रवक्ताओं द्वारा अलग-अलग विद्यालयों का चयन किया जाएगा। चयनित विद्यालय में आने जाने की जिम्मेदारी प्रवक्ता की स्वयं की होगी, जैसे प्रतिदिन डायट में आने की होती है। दूसरा बिंदु कहता है, प्रवक्ताओं द्वारा चयनित विद्यालय की सूची एवं विद्यालय भ्रमण का कार्यक्रम प्राचार्य डायट को ससमय प्रस्तुत करना होगा, जिससे संस्थान के कार्य बाधित न हों। तीसरा बिंदु कहता है, प्रवक्ता आवश्यकता होने पर तथा कार्य को प्रभावी ढंग से कराने हेतु अपने चयनित दस विद्यालयों के शिक्षकों को प्रेरणा प्रोग्राम के अंतर्गत दिए हुए तीनों दस्तावेजों के आधार पर बनाई हुई पाठ्य सामग्री एवं कार्य प्रणाली को समझाने के लिए गाइडलाइन भी बना सकते हैं। आगे चौथा बिंदु है, सभी प्रवक्ता बीएड अर्हताधारी हैं और उन्हें शिक्षण योजना बनाने का अनुभव है। इस कार्यक्रम के अंतर्गत प्रवक्ताओं को साप्ताहिक शिक्षण योजना अपने चयनित विद्यालयों के शिक्षकों के साथ बनानी होगी, जिसके उपयोग से शिक्षक प्रेरणा प्रणाली के अनुसार पठन पाठन कर सकें। पांचवा बिंदु, इस कार्य को करने के लिए तीन दिवसीय प्रशिक्षण ज्ञानशाला टीम द्वारा सभी प्रशिक्षकों को जूम सेशन द्वारा दिया जाएगा, जिसका उद्देश्य होगा कि किस प्रकार एक विषय पर साप्ताहिक कक्षा कार्य का नियोजन किया जा सके। यह प्रशिक्षण सितंबर 2020 तक पूर्ण किया जाएगा, जिससे अक्टूबर के प्रथम सप्ताह से इस कार्यक्रम पर विद्यालयों के शिक्षकों के साथ कार्य प्रारंभ किया जा सके।
आगे चलते हैं दोस्तों, सितंबर 2020 तक पूर्ण किया जाएगा, जिससे अक्टूबर तक वही बात हो रही है। और यहाँ सबसे बड़ी बात ये हो रही है कि जब तक विद्यालय के प्रारंभ होने के बारे में कोई निर्णय नहीं होता, तब तक डाइट प्रवक्ताओं द्वारा इस कार्यक्रम के अंतर्गत प्रथम कुछ माह की पठन पाठन योजनाओं का कार्य पूरा किया जाए, साथ ही अपने चयनित विद्यालयों के शिक्षकों एआरपी से संपर्क कर लिया जाए। यहाँ पे जब तक कोई एजुकेशनल वर्क स्कूल में बच्चों के लेवल पे शुरू नहीं हो जाता है, तब तक यहाँ पे बात हो रही है कि डाइट के जो लेक्चरर्स हैं वो अपना पठन पाठन योजनाओं का कार्य पूरा कर लें और चयनित विद्यालयों के जो शिक्षक हैं उनसे मिल लें, एआरपी से भी मिल लें। उपर्युक्त प्रोजेक्ट कार्य पाँच जनपदों लखनऊ, कानपुर नगर, अयोध्या, बहराइच एवं चंदौली के 30 डाइट प्रवक्ताओं, जिन्हें शैक्षिक गुणवत्ता एवं संवर्धन कार्यक्रम के अंतर्गत ज्ञानशाला के साथ काम करने के लिए नामित किया गया है, को छोड़कर अन्य समस्त डाइट्स के प्रवक्ताओं को करना होगा। उपरोक्त कार्यक्रम के प्रारंभिक रोल आउट और कार्यान्वयन पर प्रतिक्रिया के आधार पर भविष्य में एस सी.ई.आर.टी उत्तर प्रदेश लखनऊ द्वारा विस्तृत दिशा निर्देश दिए जाएंगे। उक्त के क्रम में अपने संस्थान के प्रवक्ताओं को प्रोजेक्ट कार्य को संपादित करने हेतु निर्देशित करने का कष्ट करें। भवदीय डॉक्टर सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह, निदेशक राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ। ये लेटर जहां जहां गया है दोस्तों, कॉपी हुआ है। महानिदेशक स्कूल शिक्षा एवं राज्य परियोजना निदेशक समग्र शिक्षा उत्तर प्रदेश लखनऊ, शिक्षा निदेशक बेसिक उत्तर प्रदेश लखनऊ को इस अनुरोध के साथ प्रेषित कि कृपया जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश को संबंधित विद्यालय के शिक्षकों, एआरपी एवं खंड शिक्षा अधिकारी को डाइट प्रवक्ताओं को यथावश्यक अपेक्षित सहयोग प्रदान करने हेतु निर्देशित करने का कष्ट करें। जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी समस्त जनपद उत्तर प्रदेश, मंडलीय सहायक शिक्षा निदेशक समस्त मंडल Uttar Pradesh, Shri Pankaj Jain education support organisation Gyanshala. Email दोस्तों दिया गया है P Jain two zero two zero sorry P Jain two thousand two at the rate of Yahoo dot com. Doctor Sarvendra Vikram Bahadur Singh. तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो, ये इन्फॉर्मेशन जरूर आपको अच्छा लगा होगा, क्योंकि अब डाइट लेक्चरर्स बेसिक स्कूल के ऑब्जर्वर हैं, वहाँ पे जो योजनाएं चल रही हैं, एक प्रकार से उन योजनाओं, वो योजनाएं किस रूप में कार्यान्वित हो रही हैं उसको जो है एक प्रकार से सुपरवाइज करेंगे। जो भी शिक्षक हैं उन्हें सपोर्ट करेंगे। दस स्कूल को मॉडल बनाने की दिशा में दोस्तों काम करने वाले हैं, तो बड़ा वर्क है और मिशन प्रेरणा के तहत सभी जुड़ रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है। दोस्तों आज के लिए इतना ही। ये वीडियो इन्फॉर्मेशन को अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पे कमेंट करना। लेकिन अगर आप डीसी ट्रेनिंग प्रतापगढ़ उत्तर प्रदेश के इस खूबसूरत यूट्यूब चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट करना, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें। जब भी आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.